नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरी चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं केंद्रे विद्धिलय से आये हुए नोटिफिकेशन के बारे में जहां पे आपको टीचिंग पोजिशन में डिफरेंट डिफरेंट वेकेंसी देखने को मिलेगा तो कौन-कन से सब्जेक्ट में वेकेंसी रिलीज किया गया है और यहाँ पे यहाँ पर अप्सीली वाकिन इंटरवीव है तो इंटरवी कर डेट वेनू आ टाइम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बहुत ही शॉर्ट नोटिफिकेशन यहां पे रिलीज किया गया है डिटेल नोटिफिकेशन आना अभी बाकी है तो सारे डिटेल्स जो है यहां पे चेक करेंगे जिन्होंने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसी तरीके की प्राइब और गवर्णमेंट जोब्स के बारे में जानने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए तो गेट अल दा नोटिफिकेशन और मेरी चैनल पे जो कमिनेटी सेक्शन है वहाँ पे जाके आप लोग डेली चेक कर सकते हैं वहाँ पे भी आपको अलग अलग चॉप नोटिफिकेशन के बारे में पता चलेगा उमीद करते हूं कि वहाँ से भी आपको मदद मिलेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बहुत ही शौर्ट नोटिफिकेशन है सबसे पहला पोस्ट है यहाँ पे PGT यानि कि पोस्ट ग्राजट टीचर के लिए सब्जेक्ट सब लोग देख सकते हैं जैसे कि English हो गया Physics, then Biology, Hindi, Geography, Computer Science then Computer Teacher, उसके बाद Special Educator यहाँ पे आप देख सकते हैं Study Coaches के लिए यहाँ पे आपका Sports Coach and यहाँ पे Yoga Teacher के लिए Vacancy रिलीज किया गया है PGT यानि कि Trend Graduate Teacher के लिए English, Hindi, Social Science and Science में यहाँ पे Vacancy रिलीज किया गया है Working Interview है तो Interview के लिए आपको कोई भी TADA नहीं मिलने वाला है Interview का जो date है वो आप देख सकते है 2nd July को यहाँ पे आपका Interview होने बाला है School के Campus में ही होगा and यहाँ पे सुबह साड़े आट बजे जो है वो reporting time है साड़े आट से I think साड़े नौ तक यहाँ पे रिपोर्ट आप कर सकते है उसके बाद जो है entry close कर दिया जाएगा तो जब भी आप interview देने जाए या आपको written test के लिए appear होना चाहे तो आपको time maintain करना हमेशा जरूरी होता है क्योंकि अगर आप उसी time पे पहुंचते हैं मतब एकदम last time पे पहुंचते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे checking बगरा होता है तो इसलिए हमेशा time पे जाना आपको प्रैक्टिस करना चाहिए यहाँ पर देख सकते हैं कि interview जिस दिन आपको देने जाना है तो उस दिन आपको क्या करना है जो यहाँ पर application format है वह अभी यहाँ पर release नहीं किया गया है official website पर आभी आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा but interview से पहले जो है यहाँ पर link आपको मिल जाएगा application format का वह आपको download करके print out निकालके fill कर लेना है अच्छे से कोई भी information आपका miss नहीं होना चाहिए और उसके साथ जितने भी सारे supporting documents है जो भी आप claim करते हैं सभी का as a proof आपको लेके जाना है self-attested करके original copies as well as photo copies and recent color passport size photograph वह भी आपको साथ में लेके जाना है जैसे पहले मैंने बताया कि TADA यहाँ पे नहीं मिलेगा तो खुद की खर्चा से जो है आपको interview attend करना है and यहाँ पे बहुत ही short notification है notification में सिर्फ यही मदब बताया गया है and उमीद करते हूँ कि आगे जाके आपको detail notification देखने के लिए मिलेगा तो यह आया है Kendra Vidala GCC RPA PINJOR जो की हर्याना में पढ़ता है तो एक बर official website के साथ साथ कहां से आपको यह notification मिलेगा वो एक बर दिखा देता है तो यह आया है PM3 Kendra Vidala GCC RPA PINJOR 5 खुला जो की हर्याना में पढ़ता है यहाँ पर नीचे scroll down करते हुए announcement में आपको क्लिक करना है then announcement का जो time है यहाँ पर आके सबसे पहला जो notification वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ से आप download कर लिजिए and 25 June को जो है notification को publish किया गया था and यहाँ पर आपका जो detail notification है वो interview से पहले जो है आ जाएगा अगर आपको remuneration यानि के salary के बारे में जानना है तो यहाँ पर देखिए कुछ teachers का जो है यहाँ पर salary gross salary जो है sleep यहाँ पर दिया गया है तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं जैसे के PGT mathematics हो गया तो यहाँ पर आप basic pay देख सकते हैं 75,000 के असपर यहाँ पर उनका salary है कुछ यहाँ पर जैसे PGT biology हो गया तो 68,000 and PGT English के लिए 58,600 है PGT physics के लिए 71,000 के करीब यहाँ पर salary है यहाँ पर आके monthly salary जो है staff की वह आप check कर सकते हैं तो वीडियो अगर इनीट कुल या helpful लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए comment section में अपना कोई भी queries या पर doubts के बारे में आप बता सकते हैं आप मैं पूरी कोशिश करूंगी 100% अपकी doubts क्लियर करने के लिए और उनके साथ जरूर शेयर कीजिए जिनको भी ये वीडियो देखने की जरूरत है आपके friends या आपके relative हो सकते हैं तो चलिए मेरी वीडियो को इहीं पर in करते हैं मिलते next video में thank you for watching guys